हेलो एवरीवन, हमारे YouTube channel garden artist Tarun में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे चटक रंगों के फ्लावर से भरपूर प्लांट की। इसका नाम है exzora. हालांकि ये इंडियन exzora नहीं है, ये है Chinese ixora. Indian ixora plant की पत्तियां छोटी होती है और थोड़ी डार्क कलर की होती है। वहीं चाइनीज़ exzora की पत्तियां ब्राइट कलर की होती हैं और थोड़ी बड़ी होती हैं, लेकिन ग्रोथ दोनों की एक ही तरह से होती है, बहुत ही धीरे धीरे। exzora के फ्लावर्स को जब हम काटेंगे या तोड़ेंगे तो उसके नीचे से हल्के मीठे शहद की तरह रस निकलता है, जिसकी वजह से इस प्लांट पर ढेर सारी मधुमक्खी और ढेर सारी तितलियां आती हैं। ये पूरी तरह से बडिंग से लगाया जाता है। आप चाहें तो किसी प्लांट से इसकी बडिंग लेकर लगा सकते हैं या फिर किसी अच्छी नर्सरी से इसके पौधे को ख़रीद सकते हैं। इसकी ग्रोथ बहुत ही धीरे धीरे होती है, इसलिए अगर आप चाहें तो इसे दो तीन साल के लिए किसी छोटे कंटेनर या किसी छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं और जब ये बड़ा हो जाए तो उसके बाद आप इसे नीचे ज़मीन पर लगा दें। exzora plant के लिए सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि जब ठंड का मौसम चल रहा हो यानी विंटर का सीज़न हो, तब इसमें पानी कम से कम दें और इसमें फर्टिलाइज़र का उपयोग ना ही करें तो ज़्यादा बेटर होगा। चाइनीज़ exzora सबसे बेहतरीन प्लांट है क्योंकि इसके फ्लावर्स बहुत ही डार्क कलर के और बहुत ही खूबसूरत दिखाई देते हैं। इस प्लांट के फ्लावर गिरते नहीं हैं, कई कई दिन तक लगे रहते हैं, इसलिए अपनी गार्डन में इस प्लांट को ज़रूर लगाएं। इसके लिए मिट्टी भुरभुरी होना ज़रूरी है। अगर आप इसे चिकनी मिट्टी में लगाएंगे तो ये प्लांट ख़राब हो जाएगा। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.